शनि जो अभी तक वक्री अवस्था में थे वो इस नवंबर के महीने में मार्गी हो जाएंगे और शनि के मार्गी होने का प्रभाव हर एक राशि पर देखने को मिलेगा। लेकिन मैं इस वीडियो में बात कर रही हूं तुला राशि के लोगों के लिए शनि के मार्गी होने के प्रभाव के बारे में। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Amrita astro में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे शनि के मार्गी होने के प्रभाव के बारे में। तो देखिए, शनि क्या है? शनि कर्म फलदाता है। हर एक व्यक्ति के कर्म के अनुसार उसका रिजल्ट देते हैं। शनि को जहां कर्म फलदाता कहा गया है, वहीं इनको दुख और पीड़ा का कारक भी कहा गया है, क्योंकि शनि आपको जीवन में बहुत कुछ सिखाते हैं। शनि की साढ़े साती हो, उसमें व्यक्ति को ये इतने अनुभव कराते हैं, हर तरह के अनुभव कराते हैं। ये व्यक्ति को अपने और पराये की पहचान कराते हैं, या ये कह सकते हैं कि शनि वो शिक्षक हैं जो व्यक्ति को एक तपाकर अनुभवों के द्वारा उसको लक्ष्य प्राप्त कराते हैं, उसको अनुशासन सिखाते हैं, काम करने की इच्छा उसके अंदर देते हैं कि कर्म करोगे तभी रिजल्ट मिलेंगे। ये शनि है। और भी बहुत कुछ है, क्योंकि शनि तो कर्म का हिसाब रखने वाले हैं। लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं कि शनि जो है अब मार्गी होंगे 15 नवंबर के दिन, और 15 नवंबर को मार्गी होकर कुंभ राशि में ये मार्च 2025 तक यहीं रहेंगे, उसके बाद राशि बदलेंगे। तो अब 15 नवंबर से मार्च 2025 तक तुला राशि के लोगों के लिए शनि का क्या रिजल्ट होने वाला है? तो एक बस छोटा सा निवेदन है कि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर अभी तक नहीं किया है। तो देखिए, तुला राशि की मैं बात कर रही हूं। अगर आप तुला राशि की कुंडली देखें तो तुला राशि की कुंडली में शनि पंचम भाव के स्वामी है और यहाँ आपके चौथे भाव के स्वामी है। और अभी गोचर कहाँ कर रहे हैं? आपके पंचम भाव में ही यहाँ गोचर करने वाले हैं। पंचम भाव को क्या नाम से जानते हैं, किन चीजों के कारक हैं? तो देखिए, पंचम भाव ये शिक्षा को दिखाता है, ये प्रेम को दर्शाता है, ये संतान को दर्शाता है, ये शेयर मार्केट को भी दर्शाता है, ये पूर्व जन्मों के प्रभाव को भी दिखाता है। और इसके लॉर्ड ही शनि है, यानी अपने ही घर में विराजमान है, वक्री थे, मार्गी हो जाएंगे। तो इस बात को कहने में कोई दो राय नहीं है कि शनि जो है इस मार्गी स्थिति के होने के बाद आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाले हैं।
इतने अच्छे रिजल्ट देंगे कि आपके जीवन में जो परेशानियां चल रही थी ना, उन परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। ये समय ऐसा होने वाला है। ये शेयर मार्केट से आपको लाभ दिलाएगा। शेयर मार्केट से आप जुड़े हैं ना, तो उसके द्वारा आपको लाभ दिलाएगा। पंचम भाव में जो भी आप काम कर रहे हैं उस काम में आप अपना इतना एफर्ट डालेंगे कि उस काम के द्वारा आपको पहचान मिलेगी। यानी बुद्धिमानी, देखिए बुद्धि का भाव भी यही होता है, पंचम भाव बुद्धिमानी का भाव भी कहा जाता है। काल पुरुष की कुंडली जो होती है ना, मेष राशि जिसको काल पुरुष की कुंडली बोलते हैं, उसमें बुध इसके स्वामी है, बुद्धि देवता, बुध देवता है बुद्धि के। तो बुद्धि का प्रदर्शन करेंगे, बुद्धिमानी से निर्णय लेंगे, बुद्धिमानी दिखाएंगे। हर एक काम को करने से पहले दो बार सोचेंगे कि ये सही है या गलत। और जब व्यक्ति ये सोचता है ना कि सही है या गलत, तो वो डिसीजन अच्छे लेता है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसे गुंजाइश होती है, वो सोचता है कि गलत निर्णय न ले। तो क्या करेंगे, आपको अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद भी मिलेगी, सजग भी रहेंगे, तो अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। साथ में शनि क्या है, शनि करियर से जुड़ी समस्याओं का समाधान करेंगे। देखिए करियर का अगर आप देखें तो करियर के से जुड़ी हुई हर एक समस्या का समाधान यहाँ आपका होगा। कोई दिक्कतें चल रही थी, काम नहीं बन पा रहा था, डील नहीं हो पा रही थी, या फिर बड़ा काम कर रहे थे, मेहनत कर रहे हैं और उसका रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है, काम बनते बनते रुक जा रहा है, तो इन सभी चीजों से कहीं ना कहीं आपको राहत देखने को जरूर मिलने वाली है। चौथे भाव के स्वामी भी हैं शनि आपके। चौथा भाव क्या है? चौथा भाव प्रॉपर्टी का है, मकान का है, वाहन का है। अब इन चीजों में आप देखेंगे कि मार्च 2025 तक वाहन की खरीदारी, मकान के बनना, ये आपके लिए निश्चित रूप से संभव होने का योग बना हुआ है। अगर आप भूमि भवन खरीदना चाहते थे, अपने नए मकान में शिफ्ट होना चाहते थे, या वाहन आप खरीदना चाहते थे, तो वहां उसके बड़े अच्छे योग बने हुए हैं। और व्यापारियों की बात करें तो व्यापारियों के लिए भी बड़ा अच्छा प्रदर्शन यहाँ देखने को मिलेगा, क्योंकि व्यापारियों के लिए इस समय अवधि में आप अपने प्रदर्शन को अच्छा करेंगे, अपने जिन क्षेत्रों से आप जुड़े हुए हैं उनमें आप अपनी मेहनत के बल पर आगे बढ़ पाएंगे। ये बहुत अच्छे योग तुला राशि के जातकों के लिए बने हुए हैं। अपने आप को सिद्ध करने का, अपने आप को साबित करने का मौका आपको इस समय अवधि में मिलने वाला है। आपकी कुंडली के अनुसार इस समय ज्यादा से ज्यादा धन कमाने की आपकी जो इच्छा होगी और उस इच्छा को पूरा करने के आपके अंदर एफर्ट भी होंगे, यानी एफर्ट आप डालने वाले। एक होता है इच्छा होना, एक होता है उस इच्छा को पूरा करने के लिए एफर्ट करना। तो आप वो एफर्ट कर पाएंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी। कुंडली आपकी बहुत अच्छी, यानी कि जो गोचर में आपकी इसकी शनि की पोजीशन है वो बेहद अच्छी बनी हुई है।
संतान का भाव है, ये शिक्षा का भाव है, ये हायर एजुकेशन से जुड़े जो बच्चे हैं उनके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट, उनके लिए विदेश जाने का मौका, शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा करने का मौका। अपने परिणामों को लेकर अगर आप परेशान हैं, आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम आपने दिया है और आप सोच रहे हैं आखिर क्या होगा, मेहनत भी आपने की है, तो निश्चित रूप से उसका परिणाम बहुत पॉजिटिव देखने को मिलेगा। आपके अंदर रचनात्मकता में कोई कमी नहीं होगी, वृद्धि होगी आपके अंदर रचनात्मकता में। tula rashi है और रचनात्मकता में वृद्धि होगी और चीजें आपके अनुसार भी चलेंगी। जिस खुशी की तलाश अपने जीवन में आप कर रहे हैं वो खुशी की तलाश आप कर पाएंगे, यानी कि संतोष की प्राप्ति होगी। और अपने टीम के साथ किसी प्रोजेक्ट पर आप काम कर रहे हैं तो उसमें आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेंगे। अगर आप एक टीम बनाना चाह रहे थे अपने किसी प्रोजेक्ट के लिए, उस टीम को आप बना पाएंगे। यानी ये कि नई चीजों से जुड़ने का समय भी आपके लिए है और आपकी समझदारी सबसे ज्यादा मायने रखेगी, क्योंकि बुद्धि के भाव में अगर आप देखेंगे तो शनिदेव विराजमान है और समझदारी से बहुत काम लेने वाले हैं। वैसे भी tula rashi के जातक क्या होते हैं, तोल कर काम करते हैं। तोल कर यानी कि एक बैलेंस बनाकर रखते हैं, क्या चीजें अच्छी हैं क्या चीजें अच्छी नहीं हैं, ये भली भांति जानते हैं और वो हमेशा इनके दिमाग में चल रहा होता है। तो आप इस समय उतनी ही समझदारी का परिचय दे पाएंगे। व्यक्तिगत जीवन में जो सिंगल हैं इस राशि के जातक, वो किसी की तरफ आकर्षित होते हैं, क्योंकि प्रेम का भाव यही है, पंचम भाव, किसी की तरफ आकर्षित हो सकते हैं। प्रेम विवाह के योग भी बनते दिख रहे हैं कि प्रेम विवाह के भी योग बनेंगे। सोच बहुत अच्छी होगी। एक होता है सोच अच्छी होना और एक होता है अलग होना, अनोखी सोच, कुछ लीक से हटकर सोचेंगे आप, लीक से हटकर सोचेंगे तो आपकी तारीफ भी होगी और आप उस पर अपना समय भी दे पाएंगे। विवाहित जातक के लिए क्या है, विवाहित लोगों के लिए यहाँ चीजें हैं कि आप अपनी फैमिली प्लानिंग कर सकते हैं, संतान के योग बन रहे हैं कि अगर आप काफी समय से सोच रहे हैं संतान प्लानिंग यानी बच्चे के प्लान करने के बारे में, तो ये उचित समय होगा आपके लिए, आपकी संतान के लिए, यानी संतान प्राप्ति का भी योग आपके लिए बना हुआ है। बहुत अच्छा समय ये आपके लिए उन चीजों के लिए रहने वाला है। शेयर मार्केट के से जुड़े लोगों के लिए भी अभी ये बहुत अच्छा है। अभी जो टाइम चला देखिए वहां शेयर मार्केट काफी गिरावट में भी आया, लेकिन अभी जो समय चलेगा, देखिए शनि धीमी गति से चलता है तो रिजल्ट भी धीमे धीमे ही मिलते हैं, लेकिन टाइम पीरियड कितना होगा, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, इस टाइम पीरियड में आपको उसके अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे ना। आपके ऊपर शनि की साढ़े साती है, उचित लाभ देखने को मिलेंगे शनि के द्वारा। अब एक पोजीशन ये भी होती है, कंडीशन एक ये भी होती है कि अगर आपके जीवन में शनि की महादशा, शनि की आपके जीवन में अंतरदशा चल रही हो, तब भी उसके रिजल्ट बदल जाते हैं, क्योंकि आपके किस भाव में उस समय पे शनि बैठा है जिसकी महादशा है, तो उसके रिजल्ट बदल जाते हैं, प्रभाव उसका चेंज हो जाता है। लेकिन गोचर में ये रिजल्ट तो देखने को मिलेंगे, थोड़ी बहुत कमी आ सकती है अगर नेगेटिव भाव में आपके वो शनि बैठे हुए हो। लेकिन हाँ, इन चीजों के लिए अच्छा है, tula rashi के लिए बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे, करियर के भाव के लिए भी और साथ में भूमि भवन के लिए भी। माता के साथ अपने बॉन्ड को बनाकर चलें। एक चीज याद रखें, शनि अनुशासन को बहुत मानते हैं, शनि अनुशासन प्रिय है। अनुशासन में रहकर काम करेंगे, अगर अपना एक टाइम टेबल आप बनाकर काम करेंगे, ये सभी के लिए है कि आपको ये कार्य करना है, आपको अपने ऑफिस गए या फिर आपको सुबह उठना है, अपने माता के पैर छूने हैं और पैर छूने के बाद कार्य करना है, ऐसे कुछ अनुशासन बनाए आप तो बहुत अच्छी प्रोग्रेस कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट आप देख सकते हैं। नियम के हिसाब से चलेंगे तो चीजें आपकी मुट्ठी में होंगी, चीजें आपके अनुसार चलेंगी, क्योंकि जो शनि चाहते हैं अगर आप वो करते हैं तो निश्चित रूप से लाभ आपको होना ही होना है। उपाय की बात कर लेते हैं, क्या उपाय आपको करना चाहिए। तो देखिए, उपाय के तौर पर एक तो इस समय अवधि में शनिदेव के मंत्र का जप कर सकते हैं। इसके अलावा शनिवार के दिन आप शनि मंदिर जाएं, वहां तेल का दीपक आप जला सकते हैं, लेकिन शनिदेव को देखना नहीं है। शनिदेव को आप वहां दीपक जलाएं और नीचे से ही नमस्कार करें और फिर आ जाएं। शनि चालीसा का पाठ कर सकते हैं, घर पर आकर करिए, वहां खड़े होकर आप आंख बंद करके शनि चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं। मार्च तक बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देंगे। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएं। जय माता दी।